हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है Exercise 5.4 के लिए। देखो सेम कंसेप्ट है जो हमने लास्ट में डिस्कस किया था, बस यहाँ पर आपको वैल्यूज को किसी एक इक्वेशन में पुट करना है। तो फर्स्ट वाली इक्वेशन देखो आप, जैसे यहाँ पर y दे रखा है और यहाँ पर y2 और यहाँ पर वैल्यूज पुट करके इक्वल्स टू में जीरो लाना, बस ये केस है। बस यहाँ पर जो अपन डबल डेरिवेटिव था उसको अपन d square y by upon d x square लिखते थे, उसको यहाँ पर y2 से डिनोट करना और सिंगल डेरिवेटिव को y1 से, जैसा इसमें बोले। तो फर्स्ट केस में देखो सबसे पहले y equals to a e की power m x plus b e की पावर माइनस एम एक्स। सबसे पहले y1 निकालेंगे इसका, तो a constant है, e की पावर एम एक्स का क्या होता है, e की पावर एम एक्स, और एम एक्स का सॉल्व करेंगे तो ओनली m निकल के आएगा। इधर आ जाओ, b e की पावर माइनस एम एक्स और इसका क्या हो जाएगा माइनस एम। तो फाइनली देखो क्या बचा, ए एम ई की power m x minus b m e की पावर माइनस एम एक्स, ये वाई वन हो गया। अब वाई टू निकालो, देखो इसी का वाई टू कैसे निकलेगा। देखो इस बार यहाँ पर ए और एम दोनों कांस्टेंट है, केवल ई की पावर को देखो, ई की पावर एम एक्स का ई की पावर एम एक्स और एम एक्स का क्या होगा only m minus b, m constant और ई की पावर माइनस एम एक्स का एम एक्स और इसका कितना हो जाएगा माइनस एम। इन दोनों को वापस कंबाइन कर ले, ए एम स्क्वायर ई की power m x minus minus plus b m square e की पावर माइनस एम एक्स, ये वाई टू की वैल्यू आ गई। समझ में आ गया। अब दो गिवन इक्वेशन है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, जो गिवन इक्वेशन देखो क्या है, y two minus m square y put करो, वाई टू की वैल्यू देखो ए एम स्क्वायर ई की power m x plus b m square e की power minus m x, minus m square और वाई की value a e m x plus b e minus m x. अब आप इनको ओपन कर दो सिंपली, कितना हो जाएगा देखो फर्स्ट केस में ए एम स्क्वायर ई की power m x plus b m square e की पावर माइनस एम एक्स, फिर इस माइनस एम को दोनों से मल्टीप्लाई करो, minus a m square e की power m x minus b m square e की power minus m x. Simply दिख रहा है ये दोनों, इन दोनों से कैंसिल आउट हो गया, जीरो आ गया, and that is R H S, hence proof. Clear है, आसान है क्वेश्चन सारे। नेक्स्ट देखो सेकंड पार्ट, यहां पर भी y equals to five hundred e की power seven x plus six hundred e की power minus seven x. Given equation क्या है, ये लेके आनी है। तो पहले dy upon d x निकालो, 500 कांस्टेंट है, e की पावर सेवन एक्स का सेवन एक्स, तो सेवन का करा तो ओनली सेवन, सिक्स हंड्रेड एच डी ई की पावर सेवन एक्स का सेवन एक्स और इसका माइनस सेवन, मल्टीप्लाई करो तो फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव हंड्रेड ई की power seven x minus six seven ज़ा फोर्टी टू हंड्रेड ई की पावर माइनस सेवन एक्स। अब क्या करना है, इसका double derivative d square y upon d x square कर दो, थर्टी फाइव हंड्रेड कांस्टेंट है, ई की पावर सेवन एक्स का सेवन एक्स, और फिर से सेवन एक्स का करेंगे तो seven minus forty two hundred e की पावर माइनस सेवन एक्स का सेवन एक्स और ये माइनस सेवन। फाइनली देखो मेरे पास जो वैल्यू बच रही है वो कितनी है, मुझे कुल मिला के इनमें से 49 कॉमन निकालना है। क्या करना है, 49 इनमें से कॉमन निकालना है। क्यों बताता हूँ, यहाँ पर दिख रहा है ना 49 कांस्टेंट ऐसे, तो देखो 35 की जगह मैं ऐसे लिख दूं सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, ठीक है, ई की पावर सेवन एक्स की सेकंड सेवन एक्स, और ये अभी सेवन है यहाँ पर। इधर देखो सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, ई की पावर माइनस सेवन एक्स, और ये माइनस सेवन अभी भी है यहाँ पर एज it is. इस माइनस की जगह मैं यहाँ प्लस कर देता हूँ, ठीक है, ताकि ये माइनस माइनस प्लस हो गया। अब आप गौर करना, seven seven forty nine, seven seven forty nine, इन दोनों में से फोर्टी नाइन अगर कॉमन निकाल लेता हूँ बचेगा क्या अंदर, फाइव हंड्रेड ई की power seven x, six hundred e की पावर माइनस सेवन एक्स। अब आपको क्लियरली दिख रहा होगा ये पूरी वैल्यू आपकी क्वेश्चन से मैच कर रही है जो कि y है। तो हमने निकाल लिया है d square y by d x square equals to forty nine y and this is hence proof. Clear है? बिल्कुल। अब आ जाओ next third case, y equals to a e की power two x plus b e की पावर x। पुट करो, पहले निकालो dy by D x, तो a constant e की पावर टू एक्स का ये और इसका two plus b constant e की पावर माइनस एक्स और फिर माइनस वन इसका, तो कितना आ गया टू ए ई की power two x minus b e की पावर माइनस एक्स। अब निकालो आप इसका double derivative, two a constant e की पावर टू एक्स और ये टू, टू एक्स का माइनस बी ई की पावर माइनस एक्स और इसका माइनस वन। ओपन करो, टू टू ज़ा फोर, ए ई की power two x plus b e की पावर माइनस एक्स। अब आप इसको इसमें पुट करके देखो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या कह रहा है, पहले डबल डेरिवेटिव लिखो फोर ए ई की power two x plus b e की पावर माइनस एक्स, फिर माइनस लिखो single derivative two a e की पावर टू एक्स, यहाँ माइनस लगा हुआ है ना तो इस पूरे के आगे माइनस लगेगा तो ये तो नेगेटिव होगा और ये पॉजिटिव हो जाएगा, फिर माइनस टू और फिर वाई, वाई क्या है आपके पास देखो a e two x plus b e minus x. अब आप इसको सॉल्व कर दो, फोर ए ई की पावर टू एक्स, दूसरा वाला पहन लूं, प्लस बी ई की power minus x minus two a e की power two x plus b e की power x minus two a e की power two x minus two b e की पावर एक्स। तो बहुत देखो क्लियरली, देखो ये फोर है, ये माइनस टू है, माइनस टू है, दोनों के दोनों इसके साथ मिलके कैंसिल हो गए, ये बी और बी टू बी हो गए, ये दोनों टू बी इससे कैंसिल हो गए, तो जीरो आ गया आर एच एस के। तो हैंस प्रूफ। क्लियर है, क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीटेड।